हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। I hope आप लोग सब ठीक होंगे। आज के इस वीडियो से मैं एक सीरीज़ स्टार्ट कर रहा हूँ जिसके अंदर हम cubase को बिल्कुल बेसिक से समझेंगे। अगर आप अपना एक recording studio बनाना चाहते हो या आप अपने होम recording studio सेटअप के अंदर cubase पे काम करना चाहते हो, music production करना चाहते हो, रिकॉर्डिंग करना चाहते हो या मिक्सिंग करना चाहते हो, ठीक है। अगर आपके पास ऑलरेडी cubase मौजूद नहीं है तो आप मेरा कोई भी कोर्स ले सकते हो, उसके अंदर आपको cubase, प्लगइन्स और सैम्पल्स वगैरह हर चीज़ फ्री मिलती है। लेकिन अगर आपके पास ऑलरेडी cubase मौजूद है तो आप यही सारे मेथड्स यूज़ करके अपने cubase को सेटअप कर सकते हैं। जब भी आप cubase ओपन करते हैं तो आपके पास इस तरह की एक विंडो आती है जिसे आप प्रोजेक्ट विंडो कह सकते हैं। यहीं पर आपको आपके रीसेंट प्रोजेक्ट्स भी मिल जाते हैं, यहीं से आप अपना नया प्रोजेक्ट भी बना सकते हैं। सबसे पहला काम आपने ये करना है, अगर आप फर्स्ट टाइम cubase ओपन कर रहे हैं तो अगर आपका ये वाला prompt for project location select हुआ हुआ है तो आपने इसे यूज़ डिफ़ॉल्ट लोकेशन पे क्लिक करना है, ठीक है, सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपने क्या करना है कि आपने अपनी एक हार्ड ड्राइव के अंदर एक पर्टिकुलर फोल्डर बनाना है जिसे आप अपने स्टूडियो का साइन कर देंगे। That means cubase के जितने भी प्रोजेक्ट्स होंगे वो उस पर्टिकुलर फोल्डर के अंदर जाएंगे, सिंपल। तो आपने यहाँ पे क्लिक करना है और कोई भी पाथ आपने अपने प्रोजेक्ट को दे देना है, ठीक है। तो अगर आप मैक के अंदर हैं तो आप होम के अंदर आ सकते हैं। मैंने जैसे कि अपने होम के अंदर यहाँ पे एच एस रिकॉर्ड्स प्रोजेक्ट्स के नाम से एक फोल्डर बनाया हुआ है और इसे हम सेलेक्ट कर लेंगे, सिंपल, ठीक है। अगर आप विंडोज़ के अंदर हैं तो विंडोज़ के अंदर आप कोई भी पाथ सेलेक्ट कर सकते हैं, कोई भी फोल्डर बना के किसी भी ड्राइव के अंदर सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपने हर प्रोजेक्ट के लिए एक नया फोल्डर बनाना है। That means कि जैसे कि आज से मैं एक cubase कोर्स स्टार्ट कर रहा हूँ तो आपने इस तरीके से एक फोल्डर बना लेना है। Let's suppose project one, या अगर आप अपने किसी भी गाने पे काम करना चाहते हैं तो आप song वन व्हाटएवर जो भी आप लिखना चाहें वो बना सकते हैं। सिंपली हम यहाँ पे क्रिएट एम्प्टी पे क्लिक करेंगे तो हमारे पास cubase हमारा ओपन हो जाएगा। cubase ओपन होने के बाद आपने सबसे पहला काम ये करना है कि आपने यहाँ से एक प्रोजेक्ट फाइल सेलेक्ट करनी है, प्रोजेक्ट फाइल सेव करनी है। तो सिंपली आप कंट्रोल एस पे क्लिक करेंगे तो आपके पास यहाँ पे उसी फोल्डर के अंदर एक फ़ाइल सेव होने का ऑप्शन आएगा। तो हम यहाँ पे क्लास वन करके एक फ़ाइल बना लेते हैं। यहाँ पर आप मल्टीपल फाइल्स बना सकते हो। Let suppose कि आपने एक गाने पे काम करना है तो आप उसकी रिकॉर्डिंग की फ़ाइल अलग बना सकते हो, मिक्सिंग की अलग बना सकते हो, अरेंजिंग की, प्रोडक्शन की अलग बना सकते हो। इसी तरीके से किसी भी प्रोजेक्ट के अंदर मल्टीपल प्रोजेक्ट फाइल्स हो सकती हैं। उसके बाद जब हम cubase में आ जाएंगे तो हमने सबसे पहला काम क्या करना है कि अपने ऑडियो इंटरफेस या फिर अगर आप यू एस बी माइक्रोफोन यूज़ कर रहे हो तो उसे आपने cubase से लिंक कराना है। तो यहाँ पे हम स्टूडियो के अंदर आएंगे, स्टूडियो सेटअप के अंदर आएंगे और स्टूडियो सेटअप के अंदर आने के बाद सबसे पहला हमारे पास यहाँ पे ऑप्शन आएगा ऑडियो सिस्टम का। ऑडियो सिस्टम के अंदर हम एजियो ड्राइवर्स के अंदर अपना ऑडियो इंटरफेस सेलेक्ट करेंगे। अगर आप फोकसराइट यूज़ कर रहे हो, बैरिंजर यूज़ कर रहे हो, व्हाटएवर जो भी आपके पास ऑडियो इंटरफेस है उसके ड्राइवर आपको यहाँ पे शो होंगे। वो क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पे ओके पे क्लिक करना है और उसके बाद आपने एफ फोर दबाना है। जैसे ही आप एफ फोर दबाओगे मैक में या विंडोज़ में तो आपके पास इस तरह का एक फोल्डर आ जाएगा जिसमें इनपुट आउटपुट्स का एक ऑप्शन होगा। आपने इनपुट और आउटपुट के अंदर अपने उस ड्राइवर को सिलेक्ट करना है जो आपने स्टूडियो सेटअप के अंदर किया था। जैसे कि मैं यहाँ पे अपने Rode N T U S B mini को करूँगा, ठीक है। यहाँ से भी मैं Rode N T U S B mini को सिलेक्ट करूँगा। अभी मैंने इसको यहाँ पे आउटपुट सेलेक्ट इसलिए नहीं किया हुआ क्योंकि मुझे अपने ओ बी एस के अंदर आउट करना है। हम किसी दिन कंट्रोल पैनल पे भी बात करेंगे क्योंकि मैं मोस्टली कंट्रोल पैनल यूज़ करता हूँ, तो ये थोड़ा सा एडवांस मेथड है, लेकिन आपके लिए इनपुट और आउटपुट इनफ रहेगा। अब आप देख सकते हो कि यहाँ पे मेरे माइक्रोफोन का सिग्नल आपको दिखाई दे रहा है, आपको भी दिखाई देगा। अगर आपके पास माइक्रोफोन लेफ्ट में लगा हुआ है तो लेफ्ट पे दिखाई देगा, अगर राइट में है तो राइट पे आएगा। अगर आपके पास दो चैनल का ऑडियो इंटरफेस है तो वन और टू लेफ्ट और राइट होते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे सिंपली एक ऑडियो ट्रैक बनाएंगे। आपने सिंपली इनपुट आउटपुट चैनल्स के नीचे आना है, यहाँ पर एक प्लस का भी ऑप्शन है, यहाँ पे आप नीचे आके राइट क्लिक करेंगे तो आपके पास यही वाले ऑप्शन आ जाएंगे। ऐड ऑडियो ट्रैक पे क्लिक करते ही हमारे पास एक डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा। यहाँ पे आपने ये वाली सेटिंग समझ लेनी है। जब भी आप माइक्रोफोन रिकॉर्ड करोगे, कोई भी इनपुट लोगे तो उसकी कॉन्फ़िगरेशन हमेशा मोनो रहेगी, ये बात आपने याद रखनी है। अगर आपके पास दो चैनल का ऑडियो इंटरफेस है तो यहाँ पे लेफ्ट और राइट सेलेक्ट करना है आपने, कोई सा भी जिसके अंदर भी आपका माइक लगा हुआ है। जैसे कि मेरे पास यहाँ पे मोनो इन टू है जिसके अंदर मेरे पास Rode N T U S B mini select हुआ हुआ है और यहाँ पर हम इसका नाम दे सकते हैं, मैं वोकल दे देता हूँ। आउटपुट आपका हमेशा स्टेरियो आउट रहेगा, ठीक है। और यहाँ से हमने काउंट दे देना। तीन चैनल बना लिए हैं एक जैसी सेटिंग के साथ और हम यहाँ पे कुछ भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। जिस भी ट्रैक पे आपने रिकॉर्डिंग करनी है आप उसे सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से रिकॉर्डिंग का बटन दबाएंगे तो उस ट्रैक पे रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगी। हेलो जी, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग cubase को सेटअप करना सीख रहे हैं। तो अब हम इसको सुन लेते हैं जो हमने रिकॉर्ड किया है। हेलो जी, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग cubase को सेटअप करना सीख रहे हैं। यहाँ पे हमने रिकॉर्डिंग समझ ली है कि हम किस तरह से रिकॉर्डिंग कर सकते हैं किसी भी चैनल को बना के और cubase को सेटअप करके। आने वाली वीडियोस के अंदर मैं आपको क्लिप्स को एडिट करना सिखाऊंगा, इन्हें मिक्स करना सिखाऊंगा, हम अरेंजमेंट पे बात करेंगे, प्रोडक्शन पे बात करेंगे। I hope इस वीडियो से आपको थोड़ी बहुत हेल्प मिली होगी। नेक्स्ट आने वाली वीडियोज़ के अंदर हम लोग कुछ नया सीखेंगे और मैं कोशिश करूँगा कि आपकी बेसिक्स क्लियर हो जाएँ। अगर आप पर्सनली मुझसे audio engineering या music production सीखना चाहते हैं तो आप मेरी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं, वहाँ पर आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। आप लोग इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं Patreon dot com slash Hassan Shaikh official पे, जैज़ कैश पे या ईजी पैसा पे। मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर मिलता हूँ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Hassan Shaikh signing off, peace out.